नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। covid19 महामारी के चलते देश में मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी फंडिंग की समीक्षा अगले साल तक टली। एफएटीएफ सदस्य देशों में मानकों के पालन की करता है जांच। श्रीलंका सरकार ने आरबीआई के साथ 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर के मुद्रा विनिमय समझौते पर किया हस्ताक्षर। 2022 तक मान्य हो सकता है यह विनिमय समझौता। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। देश में आर्थिक अपराधों को रोकने के लिए मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी फंडिंग को लेकर बहुप्रतीक्षित वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी एफएटीएफ की समीक्षा योजना को आगामी साल तक के लिए टाल दिया गया। अधिकारियों ने जानकारी दी है कि यह अहम फैसला कोरोना महामारी के मद्देनजर लिया गया। आपको बता दें कि एफएटीएफ के विशेषज्ञ सितंबर अक्टूबर तक भारत में आकर इन कदमों की समीक्षा करने वाले थे। वित्त मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि एफएटीएफ समीक्षा को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई थी। आगे उन्होंने उम्मीद जताई है कि नई तारीखें अगले साल की शुरुआत में तय की जाएंगी। एफएटीएफ ने भी इस संबंध में सार्वजनिक घोषणा कर दिया है। भारत ने इस बार एफएटीएफ विशेषज्ञों के समक्ष पक्ष रखने के लिए 22 केंद्रीय जांच, खुफिया और नियामकीय एजेंसियों का ज्वाइंट ग्रुप बनाया है। वित्त मंत्रालय की राजस्व विभाग की निगरानी में इस ग्रुप में सीबीआई, प्रवर्तन निदेशालय, आयकर विभाग, राजस्व खुफिया निदेशालय, बाजार नियामक सेबी और बीमा नियामक इरडा जैसी प्रमुख एजेंसियों को शामिल किया गया। गौरतलब है कि साल उन्नीस सौ नवासी में मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी फंडिंग को रोकने समेत अन्य संबंधित खतरों का मुकाबला करने के लिए एफएटीएफ को स्थापित किया गया था। साल 2001 में इसके कार्यक्षेत्र में विस्तार करते हुए आतंकवाद को धन मुहैया कराने के विरुद्ध नीतियां बनाने तक बढ़ा दिया गया। इसका सचिवालय पेरिस के आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के मुख्यालय में है। यह संस्था वित्तीय विषय पर कानूनी विनियामक एवं परिचालन उपायों के प्रभावी कार्यान्वयन को बढ़ावा देता है। हाल ही में श्रीलंका सरकार ने भारतीय रिजर्व बैंक के साथ 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर के मुद्रा विनिमय समझौते पर हस्ताक्षर किए। मुद्रा विनिमय का यह समझौता नवंबर 2022 तक मान्य होने की उम्मीद है। मुख्य तौर पर श्रीलंका द्वारा यह समझौता कोरोना महामारी के मद्देनजर उत्पन्न आर्थिक संकट के बाद अल्पकालिक अंतर्राष्ट्रीय तरलता संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के उद्देश्य से किया जा रहा है। यह समझौता श्रीलंका के साथ कार्य करने की भारत की प्रतिबद्धता का एक सशक्त उदाहरण है। आपको बता दें कि मुद्रा विनिमय एक प्रकार का विदेशी विनिमय समझौता होता है जो दो पक्षों के बीच मुद्रा के बदले दूसरी मुद्रा प्राप्त करने के लिए एक निश्चित समय के लिए किया जाता है।
इससे फायदा ये होता है कि विदेशी मुद्रा बाजार और विनिमय दर में स्थिरता व अन्य जोखिमों का खतरा नहीं होता। ऐसे समझौतों में सामान्यतः किसी देश का केंद्रीय बैंक और उस देश की सरकार देश में विदेशी मुद्रा की पर्याप्तता सुनिश्चित करने के लिए विदेशी समकक्ष संस्थाएँ संलग्न होते हैं। बीते साल श्रीलंकन राष्ट्रपति गोतबाया राजपक्षे की भारत यात्रा के मौके पर पीएम मोदी ने श्रीलंका सरकार के लिए 450 मिलियन डॉलर के लाइन ऑफ क्रेडिट की घोषणा की थी। गौरतलब है कि बीते साल ही श्रीलंका ने भारत और जापान के साथ कोलंबो बंदरगाह पर ईस्टर्न कंटेनर टर्मिनल बनाने को लेकर समझौता किया था। इतना ही नहीं, कोरोना महामारी में भारत ने श्रीलंका की सहायता की और एक एंबुलेंस सेवा शुरू करने में भी श्रीलंका सरकार की मदद की है। और अब अंत में चलते चलते कुछ छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र, जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। आज प्रधानमंत्री Narendra Modi Indian Council of Medical Research यानी ICMR के तीन नवीनतम हाई थ्रूपुट लैब लॉन्च करेंगे। भारत सरकार शुरुआती चरण में covid19 का पता लगाने के लिए टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट यानी थ्री टी रणनीति पर कार्य कर रही है। थ्री टी देश में प्रमुख रणनीति के रूप में कार्य करेगा और इस रणनीति को प्राप्त करने के लिए ही ICMR द्वारा नई उच्च थ्रूपुट प्रयोगशालाएँ शुरू की जा रही हैं। आपको बताते चलें कि जनवरी 2020 में covid19 के परीक्षण के लिए देश भर में केवल एक लैब था। अब इसकी संख्या बढ़ाकर तकरीबन 1300 कर दिया गया। इसमें प्राइवेट सेक्टर की भी हिस्सेदारी शामिल है। भारत एक दिन में 3.5 लाख के करीब परीक्षण करने की क्षमता को विकसित कर लिया है। वर्तमान समय में भारत विश्व में सर्वाधिक अच्छा कोरोना रिकवरी रेट देने वाला देश है। नई थ्री टी तकनीक आने से संक्रमण घटने के साथ रिकवरी रेट बढ़ाने की भी उम्मीद है। TRIFED ने उन्नत भारत अभियान को लागू करने के लिए आईआईटी दिल्ली के साथ एक समझौता किया है। TRIFED को जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा संचालित किया जाता है। उन्नत भारत अभियान मानव संसाधन विकास मंत्रालय का एक प्रमुख कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य उच्च शिक्षा संस्थान का कम से कम पाँच गांवों से जोड़ना है। इस कार्यक्रम के तहत अब तक चौबीस संस्थानों द्वारा 13,702 गांवों को गोद लिया जा चुका है। अब TRIFED का नया समझौता वन धन कार्यक्रम के तहत कार्य करने वाले आदिवासी उद्यमियों के लिए है। इस समझौते के तहत माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में लगे आदिवासी वन निवासी नई प्रसंस्करण प्रौद्योगिकियों, मेंटरशिप, ट्रांसफॉर्मल डिजिटल सिस्टम, उत्पाद नवाचार और हैंड होल्डिंग तक आसानी से पहुँच सकेंगे।
IIT Khadagpur के शोधकर्ताओं ने covid19 का परीक्षण कर एक घंटे से कम में परिणाम देने वाली कम लागत की पोर्टेबल डिवाइस विकसित की है। इस तकनीक में आरटीपीसीआर परीक्षण के तरह ही सटीक परीक्षण करने की क्षमता है, जिसे परीक्षण के लिए सबसे अच्छा पैमाना माना जाता है। यह डिवाइस नमूने का विश्लेषण करने के लिए एक डिस्पोजेबल पेपर पट्टी का उपयोग करती है और इसका परिणाम एक मोबाइल एप्लीकेशन में उपलब्ध हो जाता है। इससे परीक्षण की लागत चार सौ रुपये से भी कम है। इस डिवाइस द्वारा केवल पेपर कार्ट्रिज बदलकर बड़ी संख्या में परीक्षण किया जा सकता है। इस डिवाइस की सबसे खास बात यह है कि इसे कम प्रतिशत कर्मियों द्वारा भी संचालित किया जा सकता है। दक्षिण कोरिया ने हाल ही में अपना पहला सैन्य संचार उपग्रह military communication satellite Anasis two का प्रक्षेपण किया। इसका प्रक्षेपण अमेरिका की निजी कंपनी स्पेस एक्स ने फ्लोरिडा स्थित Cape Canaveral air force station से किया। इस उपग्रह को फॉल्कन 9 रॉकेट के माध्यम से भू स्थिर अंतरण कक्षा यानी Geostationary Transfer Orbit में स्थापित किया गया है। दक्षिण कोरिया द्वारा किया गया यह सैन्य संचार उपग्रह का प्रक्षेपण परमाणु हथियार संपन्न उत्तर कोरिया के खिलाफ अपने बचाव के परिप्रेक्ष्य में देखा जा रहा है। पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग को मानवता के लिए गुलबेनकियन पुरस्कार यानी इनागुरल गुलबेनकियान प्राइज से सम्मानित किया गया। उन्हें यह पुरस्कार जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए और युवा पीढ़ी को जागरूक करने के लिए उनके प्रयासों के लिए दिया गया। उन्हें इस पुरस्कार में एक मिलियन यूरो की धनराशि उपलब्ध कराई जाएगी। आपको बता दें कि ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन की एक सत्रह वर्षीय पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। साल 2018 में जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए स्वीडिश संसद के बाहर विरोध प्रदर्शन कर विश्व स्तर पर सुर्खियों में आई थीं। उन्होंने विरोध दर्ज कराने के लिए हर फ्राइडे अपना स्कूल छोड़ दिया था, जिसको देखकर कई देशों में Friday for Future नाम से एक मुहिम की शुरुआत की गई थी। पिछले साल उन्होंने Time person of the year पुरस्कार भी जीता था। संयुक्त राष्ट्र ने एक रिपोर्ट में यह दावा किया है कि इस समय अफगानिस्तान में पैंसठ सौ से अधिक पाकिस्तानी आतंकवादी मौजूद हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के विश्लेषणात्मक सहायता और प्रतिबंध निगरानी टीम की इस रिपोर्ट में कहा गया कि अफगानिस्तान में मौजूद विदेशी आतंकियों में अधिकांश पाकिस्तानी आतंकवादी हैं। रिपोर्ट के अनुसार अफगान तालिबान का महत्वपूर्ण घटक हक्कानी नेटवर्क अभी भी अलकायदा से नज़दीकी से जुड़ा है और अलकायदा सरगना अयमान अल जवाहिरी फरवरी के बाद भी हक्कानी नेटवर्क के सदस्यों से मिलता रहा है। यह अमेरिका और भारत जैसे देशों के लिए एक चिंता का विषय है।
फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।